Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम प्रूव करेंगे कि root two is not a rational number और ये जो प्रूफ होगा वह एक मेथड से होगा जिसका नाम है contradiction मेथड। तो contradiction मेथड कहता क्या है? ये कहता है कि जब भी हम कुछ एज्यूम करते हैं और वो एज्यूम करने से कोई रिजल्ट मिलता है जो रिजल्ट गलत हो जाता है तो हम कहेंगे कि जो हमने एज्यूम किया था वही गलत है। मतलब इसी प्रिंसिपल पर ये बेस्ट है। जैसे यहाँ पूछा है कि prove that root two is not a rational number, तो इसको प्रूव करने के लिए हम पहले एज्यूम कर लेंगे कि रूट टू जो है rational number है, मतलब इसी के अपोजिट जो पूछा रहता है प्रूव करने के लिए उसी के अपोजिट हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि अपोजिट मान लीजिए कि ट्रू है। जैसे कि यहाँ पर जो पूछा है prove that root two is not not a rational number, तो हम लोग मान लेंगे कि root two is a rational number. उसके बाद कुछ ऐसा रिजल्ट मिलेगा जो गलत होगा और हम कहेंगे कि ये गलत रिजल्ट जो आया है वह इसलिए आया क्योंकि हमने शुरू में जो एज्यूम किया था वही गलत था और इस कारण से हमने जो शुरू में एज्यूम किया था वो गलत हो जाएगा। इसका मतलब जो क्वेश्चन में दिया है वही सही होगा। इसका मतलब कि root two is not a rational number. चलिए हम लोग प्रूव करते हैं और इसका जो प्रोसेस है उसको हम एलाबोरेट करते हैं अच्छे से। तो इसमें आप बिल्कुल अच्छे से समझ जाएंगे कि कैसे ये किया जाएगा। ठीक है, प्रूफ। तो पहले पहले हम क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे। तो let us assume that let us assume that root two is a rational number. Root two is a rational number, मतलब कि ऊपर जो दिया हुआ है, पूछा हुआ है, उसके अपोजिट हमें मानना है। तो बोला है कि root two is not a rational number prove करना है, तो हम इसके अपोजिट में मान लेंगे कि let us assume that root two is a rational number, root two is a rational number. अब यदि रूट टू rational number होगा तो क्या मिलेगा हमें? सो, हमें रूट टू को इक्वेट करना पड़ेगा p बाई क्यू के बराबर, क्योंकि रूट टू यदि rational number है तो p बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए। और यहाँ पर p और p और q क्या है, ऐसे हमने लिया है, मैंने ऐसा एज्यूम किया है यहाँ पर कि p और q में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है अदर देन वन। ओके, तो here here p and q are integers having no common factor, having no common factor other than one, other than मतलब वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर p और q के बीच में नहीं है, ऐसा हमने एज्यूम किया है। तो हमें क्या मिल जाएगा, इट इंप्लाइज दैट यहाँ पर हम लिख सकते हैं p equal to root two q, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा मिल जाएगा p equal to root two q, q से इधर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो p बराबर मिलेगा रूट टू क्यू। अब यहाँ पर स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स क्या मिलेगा, यहाँ मिल जाएगा p स्क्वायर इक्वल टू यहाँ मिल जाएगा टू क्यू स्क्वायर। यहाँ पर लिख लेंगे Squaring on both sides, squaring on both sides. तो देखिए हम क्या कर रहे हैं एक्चुअली, हमने जो माना है पहले पहले शुरू शुरू में, वो हमने इसका अपोजिट मान करके हम सॉल्व कर रहे हैं। सॉल्व कर रहे हैं मतलब क्या कर रहे हैं, हम एक रिजल्ट डिराइव कर रहे हैं जो रिजल्ट एब्सर्ड होगा, जो हम रिजल्ट डिराइव करेंगे वह रॉन्ग होगा, ठीक है, उसी रिजल्ट की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो वैसे ही करना है आपको। तो p equal to root two Q हमने मान लिया। अब बिल्कुल देखिए हर रिजल्ट जो है एक दूसरे को, हर जो यहाँ जितने भी रिजल्ट मैं लिख रहा हूँ एक दूसरे से एक दूसरे को इम्प्लाई कर रहा है। मतलब यहाँ देखिए p equal to root two Q है, तभी तो स्क्वायर करने पर ये मिला, और स्क्वायर करने पर जब इतना मिला तो यहाँ से कुछ और मिलेगा, और यहाँ से क्या मिलेगा, देखिए ध्यान से, पी स्क्वायर जो है इक्वल है टू इंटू समथिंग। तो जब भी कोई नंबर इक्वल होता है टू इंटू समथिंग के, जैसे कि मैं लिखूँ कि टू इंटू सम नंबर यहाँ पर रहे, तो ये हमेशा क्या होगा, एक इवन नंबर होगा। मतलब two into m is always an even number. तो यहाँ पर two into Q square is always an even number, और ये जो इवन नंबर है ये पी स्क्वायर के बराबर है, इसका मतलब कि P square is an even number. तो हम लिख सकते हैं कि P square is an even number, ठीक है। तो पी स्क्वायर को हमने यहाँ पे रिजल्ट निकाल लिया, P square is an even number. It implies, हम ये भी जानते हैं कि इवन नंबर का स्क्वायर, इवन नंबर का स्क्वायर ही इवन होता है, ओके। इसका मतलब कि ये इवन नंबर है पी स्क्वायर, इसका मतलब कि P is an even number, इसका मतलब कि P is an even number, okay. तो यहाँ पर इसको इरेज कर लेते हैं, and this one also, okay. तो हमने ये रिजल्ट पा लिया कि P is an even number, okay. तो ये रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हम इसको फर्स्ट से रिप्रेजेंट कर देते हैं। अब यहाँ से P यदि इवन नंबर है तो हम यहाँ पर P को मान सकते हैं कुछ, जैसे P is equal to मान सकते हैं टू इंटू के, के मान लीजिए कोई नंबर है जिसमें टू से मल्टीप्लाई किया जाएगा, मतलब P even number है तो P is equal to two K मान सकते हैं। तो P is equal to two, आप सोच रहे होंगे कि सर टू के माने हैं लेकिन क्यू स्क्वायर, ये टू क्यू स्क्वायर क्यों नहीं माने? तो आप सोच लीजिए, आप समझ लीजिए कि ये क्यू स्क्वायर को ही हमने के ले लिया, कोई नंबर के, मतलब क्यू स्क्वायर क्या होगा, कोई नंबर होगा ना, तो उसी को हमने टू के ले लिया। अब ये जो टू के ले लिया है तो पी, पी इक्वल टू मिल गया टू के, देन मतलब पी इवन नंबर है इसलिए हमने ऐसा किया है। इवन नंबर होता है तो टू इंटू समथिंग होना चाहिए तभी वो इवन नंबर होगा। इसका मतलब पी बराबर टू इंटू के ले लेंगे, K is something, some number. तो अब यहाँ पर पी इक्वल टू जो टू के है इसका हम स्क्वायर कर लेंगे बोथ साइड्स में, तो इसको हम आगे फॉरवर्ड में कर लेते हैं यहीं पर।
सॉरी यहाँ पर इम्प्लाइज स्क्वायर करने पर क्या मिलेगा, यहाँ पर मिल जाएगा P square equal to two K इस sorry four K square. Both sides में स्क्वायर कर लीजिए तो क्या मिलेगा, four K square, four K square. अब यहाँ पे जो रिजल्ट मिला पी स्क्वायर का, इस पी स्क्वायर को हम यूज करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। इस पी स्क्वायर की वैल्यू जो है यहाँ पर यूज करेंगे फोर के स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, इट इंप्लाइज, इसको यूज करिए यहाँ पर, तो आप वहाँ पर रख लेंगे वैल्यू, तो मिलेगा आपको P four K square equal to two Q square, right. अब यहाँ से देखिए टू से यदि डिवाइड करते हैं इधर बोथ साइड्स में, तो यहाँ पे मिल जाएगा two K square equal to Q square. अब यहाँ पे क्या मिला, हमें एक और रिजल्ट मिल गया, क्या, क्यू स्क्वायर, जो क्यू स्क्वायर है वो इक्वल है टू इंटू समथिंग। जैसे हम यहाँ पे सोच रहे थे P square equal to Q square था, तो हम लोग कह रहे थे कि P square is equal to two into something, उसी तरह से यहाँ पे मिल गया हमें Q square is also equal to two into something. It implies हम लिख सकते हैं कि Q square is an even number, is an even number. अब क्यू स्क्वायर एक इवन नंबर मिल गया, इट इंप्लाइज ये तभी हो सकता है इवन नंबर जब क्यू भी इवन नंबर हो। Implies Q is an even number. तो हमारा ये मिल गया सेकेंड रिजल्ट। तो ये दो रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमने देखिए कैसे निकाला ये, आ, क्यों निकाला, हमें यहाँ पर पहले पहले हमने एज्यूम किया है कि √2 क्या है, एक rational number है, और rational number लेने की वजह से हम √2 को लिख लिए पी बाई क्यू के फॉर्म में, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से रिजल्ट आया ये, और यहाँ से रिजल्ट आया ये, और ये इससे हम डिराइव किए कि पी स्क्वायर एक इवन नंबर है, और पी स्क्वायर यदि इवन नंबर होगा तो तभी होगा जब पी इवन नंबर हो, क्योंकि इवन नंबर का स्क्वायर ही इवन नंबर होता है। तो जब ये मिल गया तो ये हमें रिजल्ट मिला। फिर उसके बाद हमने पी को इवन नंबर था तो पी स्क्वायर टू के मान लिया, और टू के मानने के बाद स्क्वायर कर लिया तो पी स्क्वायर फोर फोर के स्क्वायर मिल गया, और फोर के स्क्वायर की फोर के स्क्वायर को जो है पी स्क्वायर की जगह पे यूज कर लिया तो फोर के स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर मिल गया। उसके बाद से दोनों तरफ जो है टू से डिवाइड कर दिया हमने तो टू क्यू स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर हो गया। अब यहाँ पर हमने डिराइव किया कि Q square is an even number. अब क्यू स्क्वायर क्या है, एक इवन नंबर है, तो तभी हो सकता है ये तब जब क्यू क्या हो, एक इवन नंबर हो। तो ये दो रिजल्ट मिल गए कि P is an even number and Q is also an even number. तो क्यू, तो यहाँ से लिख सकते हैं कि वी गेट दैट, तो it implies that, okay we can write it like this, we implies that P and Q, P and Q are even numbers, even numbers. तो इट मीन्स, इट मीन्स इसका मतलब क्या हुआ, देखिए पी क्यू क्या है, इवन नंबर्स हैं। तो जब दो नंबर्स इवन होते हैं तो हमेशा उनके बीच में कॉमन फैक्टर टू होता ही है। तो पी और क्यू के बीच में एक कॉमन फैक्टर टू डेफिनेटली होगा, क्योंकि पी और क्यू दोनों क्या हैं, इवन नंबर्स हैं। तो it means that It means that P and Q have common factor. हम इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। Okay, have common factor, have common factor 2 which is other than 1। तो अब समझिए, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि P और Q के बीच में एक common factor other than 1 मिल गया। तो हमने यहाँ शुरू में क्या माना था, ध्यान दीजिए यहाँ पर कि हमने माना था कि here P and Q are integers having no common factor other than 1। हमने ये माना था कि P और Q क्या है, P by Q क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म है। स्टैंडर्ड फॉर्म रहता है तो उसमें से कॉमन फैक्टर हम क्या करते हैं, कैंसिल आउट करने के बाद लिखते हैं। तो जब हमने माना था यहाँ पर कि P और Q में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, फिर भी हमें यहाँ पर ड्राइव करते करते रिजल्ट मिल गया ऐसा कि P और Q के बीच में 2 कॉमन फैक्टर और एक्स्ट्रा है। तो इसका मतलब कि जो हमने शुरू में एज्यूम किया था वो रॉन्ग है, क्योंकि हमारा रिजल्ट जो मिल रहा है वो रॉन्ग मिल रहा है, क्योंकि P और Q have common factor 2, इसका मतलब कि, uh, this result is wrong, this is not true. तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि this is not true, this is not true, but this result is derived, but this result, this result arises, ये रिजल्ट जो है अराइज हुआ है या होता है due to, due to assumption of, due to assuming that, due to assumption, due to assumption लिखते हैं, ड्यू टू एजम्पशन दैट हमने शुरू में जो एज्यूम किया था कि root two is is a rational number, हमने ये एज्यूम किया था तभी ऐसा बना है, ऐसा एब्सर्ड रिजल्ट मिला है rational number. तो हमने जो शुरू में एज्यूम किया था कि √2 क्या है, rational number है, rational number है, इसी कारण से ये रिजल्ट आ रहा है। तो इसका मतलब जो हमने ये, ये जो एज्यूम किया था ये रॉन्ग है, हमने ये एज्यूम जो किया था वो गलत रॉन्ग, गलत एज्यूम किया था। यही मतलब मेथड ऑफ contradiction कहता है फाइनली, मतलब कि शुरू में मान लिया फिर बाद में ऐसा मिल गया, एक रिजल्ट मिल गया जो कि ट्रू नहीं है, तो हम जो शुरू में माने थे वो गलत है। इसका मतलब ये जो माने थे कि ये एजम्पशन जो किए थे हम कि root two is a rational number, ये गलत है, therefore root two is not a rational number. तो हम क्या कर देंगे, यहाँ पर इसके नीचे लिख देंगे कि therefore, therefore, therefore root two is not a rational number.
तो इसमें इतना ही है, मतलब कि इसको आप समझ जाइए, कोई मेरे ख्याल से कोई भी डाउट अब नहीं होगा इसमें। जो मेथड है मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। यदि आपको वो मेथड के बारे में और भी अच्छे से जानना है तो आप जा सकते हैं, आप जा सकते हैं एक और वीडियो देख सकते हैं जो इसके पहले मैंने बनाया है। तो यदि आप प्लेलिस्ट में देख रहे हैं एक्सरसाइज R D Sharma के या फिर R S Aggarwal के, तो उसमें जाकर के आप प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा एक और वीडियो जो कि केवल मैंने बनाया है मेथड ऑफ contradiction पर। ओके, तो यहाँ पर मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, प्रूव करना है कि √2 जो है rational number नहीं है, तो contradiction मेथड ये कहता है कि जो प्रूव करना होता है उसके अपोजिट मान लीजिए। तो let us assume that, हम एज्यूम कर लेंगे कि √2 is a rational number. यहाँ पे बोला है कि नहीं है rational number प्रूव करना है, लेकिन आपको मान लेना है कि √2 is a rational number. मान लीजिए कि है, जब, जब होगा तो √2 जो है पी बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए, तो पी बाई क्यू के फॉर्म में हमने मान लिया, लेकिन ऐसा फॉर्म माना है जो कि सिंपलेस्ट फॉर्म माना है हमने। पी और क्यू में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। यहाँ पर पी और Q have, uh, are integers having no common factor other than one, ऐसा हमने एज्यूम किया है। देयरफॉर यहाँ पर हम सॉल्व करके मिल गया हमें कि p is an even number, ठीक है। यहाँ पर हमने जो कुछ किया है यहाँ पर कुछ, और p is an even number मिल गया, और फिर यहाँ पर कुछ और करने पर मिल गया q is an even number, और जब p और q जो है इवन नंबर मिल गए तो it means that p q have common factor 2 which is other than 1। तो p और q यदि इवन नंबर होंगे तो डेफिनेटली इवन नंबर्स में 2 कॉमन फैक्टर होता ही है। इसका मतलब p और q में 2 कॉमन फैक्टर मिल गया। शुरू में हमने माना था क्या कि नो कॉमन फैक्टर होगा अदर देन 1, लेकिन हमें मिल गया कि कॉमन फैक्टर है यहाँ पर। इसका मतलब कि हमें मिल गया contradiction ना। जब contradiction मिल गया तो हम कह सकते हैं कि दिस इज नॉट ट्रू, ये ट्रू नहीं है। तो but this result arises due to assumption that, हमने ये रिजल्ट क्यों आया, क्योंकि हमने एज्यूम किया था कि √2 is a rational number. तो इसका मतलब ये जो एजम्पशन किया था वो रॉन्ग है। Therefore √2 is not a rational number, that is the whole point. Okay, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आ गया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करिएगा, और जितना ज़्यादा हो सके कमेंट करिए ताकि मुझे अच्छा लगे थोड़ा सा, क्योंकि जब तक आप मुझे इंस्पायर नहीं करेंगे तब तक मुझे भी मन नहीं करेगा बनाने का। और thank you so much for being with me. Bye.